किसी ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि तजुर्बे ने शेरों को खामोश रहना सिखाया है, क्योंकि दहाड़ कर शिकार किया नहीं जाता। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi_Aadi_Ganesh. स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। प्रारंभ करते हैं लहरों के राजहंस। इसकी अंतिम कक्षा होगी आज, यानी कि आज की कक्षा के अंदर ये जो अपना लहरों के राजहंस मोहन राकेश कृत जो नाटक है 2nd grade के लिए, 2nd grade हेतु, ठीक है, ये आज है जो कंप्लीट हो जाएगा। और प्रयास करूंगा सारी वीडियोज़ को मैं मर्ज करके एक साथ अपलोड करने का भी। इससे पहले के 10 पार्ट आपने नहीं देखे लहरों के राजहंस के, तो 2nd grade Hindi नाम से प्लेलिस्ट बनी है, उसमें जाकर आप देख सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक करें। कल की वीडियो से हम आगे बढ़ते हैं। सुंदरी कहती है, क्या बात है, जो अपने नंद है वापस आता है, अलका का संवाद चलता है, श्वेतांग का चलता है, उसी के कक्ष में वो जगती है कि क्या हुआ, कोई आया है कि यहाँ पर मेरे अलावा, मुझे लगा कोई विचित्र सा चेहरा, विचित्र सा वेश में, जिसके सर पे बाल नहीं है, अलग से कपड़े पहने हुए, <coughs> ऐसा कुछ आया, जिसका शरीर है जो क्षत विक्षत हो रखा है। ये सारी की सारी बातें हैं जो चलती है। फिर सुंदरी कहती है, क्या बात है, तेरे होंठ इस तरह कांप क्यों रहे हैं, आंखें इस तरह पथराई सी क्यों हो रही है, पल भर प्रतीक्षा करने के बाद तू कुछ कहना चाहती थी न, बता क्या कहना चाहती थी। अलका के मुंह से बात नहीं निकलती है तो उसकी आंखें एक अस्वाभाविक परिस्थिति के प्रति सचेत होने लगती है। तुझे हुआ क्या है, तू इस समय गुमसुम क्यों हो रही है। अलका से हटकर उसकी आंखें श्वेतांग की ओर है जो चली जाती है। और तुम श्वेतांग, अब श्वेतांग को पूछती, और तुम श्वेतांग, तुम भी वहां जड़ से क्यों खड़े हो। सहसा अधीर होकर, क्या हुआ है तुम दोनों को, क्या हुआ है तुम दोनों को। यहाँ पर तुम दोनों कौन कौन है? अलका। बहुत अच्छा सवाल बन सकता है, नोट कर लीजिए, अलका और दूसरा श्वेतांग। सुंदरिका कहता है क्या हुआ है तुम दोनों को, तुम दोनों यहाँ पर कौन है? अलका और श्वेतांग। तुम लोग मुंह से एक शब्द भी नहीं बोल सकते क्या, तुम लोग मुंह से एक शब्द भी नहीं बोल सकते क्या। कथन तो है सुंदरी का, और तुम लोग यहाँ पर किसके लिए? अलका और श्वेतांग के लिए यहाँ पर आया है। बारी बारी से उन दोनों की ओर देखती हुई पल भर स्वयं भी स्तब्ध सी हो रहती है। फिर जैसे स्थिति उस पर स्पष्ट होने लगती है, फिर उसे धीरे धीरे पता लगने लगता है बात चक्कर ये है, और उसकी आंखों का भाव अंतर्मुख होने लगता है। इसका अर्थ कहीं ये तो नहीं कि कक्ष में इस समय सचमुच कोई और भी है। उसे अंदेशा थोड़ा थोड़ा होने लग जाता है कि नहीं, सच में कोई कक्ष में कोई और तो नहीं है, कि उस समय आंख खुलने पर मैंने जो देखा। कहते कहते आंखें पीछे नंद की ओर घूम जाती है। <coughs> वह मेरे मन का भ्रम नहीं था। सुंदरी कहती है, सुंदरी का कहता है कि वह मेरे मन का भ्रम नहीं था, यकीनन यहाँ पर कोई है। नंद स्थिर दृष्टि से उसकी ओर देखता हुआ यथार्थ था।
यथार्थ था, नंद कहता है। सुंदरी यथार्थ, ओ, आंखें मूंद जाती और चबूतरे का सहारा लिए वहीं बैठ जाती है। अलका पास जाकर धीरे से उसकी बांह पर हाथ रखती है। अलका कहती है, देवी। सुंदरी प्रयत्न से आंखें खोलकर धीमे अंतर्मुख परंतु आदेशात्मक स्वर में, तू जा यहाँ से, तुम भी जाओ श्वेतांग, तू जा यहाँ से, अलका को कह रही और तुम भी जाओ यहाँ से श्वेतांग। श्वेतांग अंतर्मुख भाव से सिर हिलाकर जाने लगता है। अलका जैसे परिस्थिति को संभालने की चेष्टा में, सुनो श्वेतांग, कुमार थके हुए हैं, इसलिए शायद शायद अपने कक्ष में जाकर स्नान और विश्राम करना चाहेंगे। तुम चलकर स्नान सामग्री ठीक करो, मैं भी अभी जाकर वस्त्रों का नया जोड़ा निकाल देती हूँ। श्वेतांग दाईं ओर से चला जाता है। अलका फिर सुंदरी के पास आ जाती है, उसके कंधे पर हाथ रखकर, और आप आप भी कुछ देर अभ्यंतर कक्ष में है जो नहीं चलेंगी, मैं प्रसाधन सामग्री लेकर वहीं आ जाती हूँ। और सुंदरी, मैंने तुझसे कहा था ना यहाँ से जाने के लिए। अलका, मैं जा रही हूँ, जाते हुए केवल इतना कहना चाहती थी कि। सुंदरी अधीर होकर, केवल कितना कहना चाहती थी, बिना कहे नहीं जा सकती क्या, क्यों दिमाग खराब कर रही है? अलका, मैं जानती हूँ आपको कैसा लग रहा है इस समय, कैसा महसूस कर रहे हैं आप, क्या फीलिंग है, परंतु अब जबकि कुमार लौट आए हैं तो फिर क्या सोचना। सुंदरी कहते, लौट आए हैं? नहीं, लौट कर वे नहीं आए हैं, जो आया है वह व्यक्ति कोई दूसरा ही है। लौट कर वे नहीं आए हैं, जो आया है वह व्यक्ति कोई दूसरा ही है। बहुत अच्छा सवाल बन सकता है। सुंदरी का कथन है, किसके लिए कर रही है? श्यामांग के, नंद के लिए कर रही, कुमार के लिए कह रही है। नंद नंद कहता है दूसरा, उसके ओर बढ़कर, तो तुम भी कह रही हो कि मैं कोई दूसरा व्यक्ति हूँ, केवल इसीलिए कि किसी के हट से मेरे केस काट दिए किसी ने, मुझे पहले से थोड़ा अप्रूव कर दिया, थोड़ा पहले ठीक दिखता था, अब थोड़ा अप्रूव कर दिया। क्या इस इतने से ही व्यक्ति एक से दूसरा हो जाता है? अलका इस बीच श्रृंगार कोष्ठ के पास जाकर टूटा दर्पण हटाने लगती है। सुंदरी, तू अब भी यहाँ यहाँ क्या कर रही है अलका? अलका, टूटा दर्पण हटा रही हूँ, पहले इस ओर ध्यान नहीं गया इसलिए। सुंदरी, इसे रहने दे और तू जा। अलका फिर भी पल भर दुविधा <coughs> में रहती है। कहा न जा, मैं इस समय अपने कक्ष में बिल्कुल अकेली रहना चाहती हूँ, एकांत शांत। अलका उस स्वर से प्रभावित दर्पण छोड़कर अनिश्चित भाव से कोई और दाईं ओर से चली जाती है। नंद कहता है, पल भर अंतर्मुख भाव से उसकी ओर देखता रहकर, मुझसे भी अकेली, मुझसे भी अकेली, यही अर्थ है तुम्हारा? नंद कहता है कि बिल्कुल एकांत चाहिए, मुझसे भी अकेली, यही अर्थ है ना तुम्हारा? सुंदरी स्वर को यथासंभव संयत रखने का प्रयत्न करते हुए, आपसे अकेली क्या मैं इस समय भी नहीं हूँ, आपसे अकेली क्या मैं इस समय भी नहीं हूँ? नंद, इस समय भी तुम मुझसे अकेली हो? तुम्हें सचमुच लग रहा है कि तुम मुझसे अकेली हो? सुंदरी, आपको नहीं लग रहा? नंद, मुझे क्या लग रहा है ये तुम कैसे कह सकती हो? सुंदरी, नहीं कह सकती ना, व्यक्ति अकेला और किस तरह से होता है। धीरे से मत्स्याकार आसन की ओर बढ़ जाती है। नंद, तो तुम कहना चाहती हो कि? सुंदरी, नहीं कहना, मुझे कुछ नहीं कहना, मैं कुछ नहीं कहना चाहती।
आसन पर बैठ जाती है। नंद अपने स्थान पर खड़ा पल भर उसकी ओर देखता रहता है, फिर बढ़कर उसके पास आ जाता है। नंद, परंतु मैं कहना चाहता हूँ, यहाँ से जाने से अब तक के बीच जो कुछ हुआ है वह सब तुम्हें बताना चाहता हूँ। इसी बीच क्या क्या अनुभव किया है मैंने, किन किन मनस्थितियों में जिया हूँ मैं, उन सब का अनुमान तुम में तुम मेरे बाहर के रूप को देखकर नहीं लगा सकती। सुंदरी, बाहर और अंदर में अंतर है, देख रही हूँ कि बाहर में और अंदर में अंतर है, मैं ये भली भांति देख रही हूँ, स्पष्ट लग रहा है मुझे। नंद कहता है, फिर भी बहुत कुछ है जो तुम नहीं देख रही। मेरे घावों को देखकर इतना अनुमान तुम्हें हो गया होगा कि तथागत के पास से मैं सीधा यहाँ नहीं आया। इस बीच वन में जाकर मैंने एक व्याघ्र से युद्ध किया, परंतु उसके बाद भी सीधा वहाँ नहीं आया। चाहता था कुछ समय बिल्कुल अकेला रहूं, इतना कि किसी का आभास तक मेरे पास न हो, परंतु वह इच्छा पूरी नहीं हुई, क्योंकि एक व्यक्ति निरंतर छाया की तरह मेरे साथ रहा। इस छाया से मैं भी बच भी जाता, परंतु उसके अतिरिक्त और भी कितनी छायाएं मेरे साथ थी। जो छाया सबसे निकट थी वह थी तुम, तुम, तुम। देखो, मुझे तुमने मुझे तुमसे बहुत कुछ कहना है जो मैं आज तक नहीं कह पाया। लौट कर इसलिए आया था कि। सुंदरी स्थिर दृष्टि से देखते हुए, अन्यथा न जाते न, मैं जानती हूँ। नंद, नहीं जानती नहीं हो, केवल विश्वास करना चाहती हो कि जानती हो। अपनी जिस वास्तविकता को तुमसे बांटने की बात मैं आज सोच कर आया हूँ, उसके संबंध में तुम बिल्कुल कुछ नहीं जानती। सुंदरी कहती, कैसी वास्तविकता होगी वह जिसके संबंध में मैं बिल्कुल कुछ नहीं जानती। नंद कहता है मदिरा कोष्ठ की ओर जाता हुआ, तुम्हारा ये जो भाव है मुझे अच्छा नहीं लग रहा। तुम्हें ऐसी कोई बात नहीं कहनी चाहिए जिसे मैं सदा के लिए अपने को तुमसे मदिरा पात्र हाथ में लेता है। और देखो, इस समय मेरा शब्दों पर वश नहीं है, मैं जाने क्या कह दूंगा तुमको। कहना कुछ चाहता हूँ, बात मुझसे कुछ निकल पड़ती है। जुबा पर कुछ और है, दिल में कुछ और है, वो बात हो रही है। सुंदरी कहती है आसन से उठती हुई, शब्दों से अंतर नहीं पड़ता है। बहुत अच्छा कथन है, पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए आप कि शब्दों से अंतर नहीं पड़ता है, अर्थ आपको मेरे लिए अस्पष्ट नहीं है। ध्यान में रखना, सुंदरी का कथन है। नंद <coughs> चषक में मदिरा डालता है, तुम न जाने किस अर्थ की बात कर रही हो। जान सकता हूं वह कौन सा अर्थ है जो तुम्हारे लिए अस्पष्ट नहीं है। सुंदरी, वह जिसे छिपाने के लिए चषक में मदिरा डाल रहे हैं, परंतु इस प्रयत्न से वह अर्थ छिप नहीं जाएगा। मदिरा पीने से जो बात है वो छिप नहीं जाएगी। नंद कहता है, देखो तुम्हें यदि यही लग रहा है कि मैं किसी अर्थ को छिपाने का प्रयत्न कर रहा हूं तो मुझे इतना ही कहना है कि सुंदरी कह दीजिए ना, बात पूरी नहीं कर पा रहे हैं आप, बिना किसी लाग लपेट के कह दो आप तो। नंद, ठीक कहती हो तुम, मुझे स्वीकार कर लेना ही चाहिए।
कि सुंदरी आगे सुनने की प्रतीक्षा में एकटक उसकी ओर देखती रहती है कि अब सचमुच में अपना वास्तविक अर्थ तुमसे छिपाकर नहीं रख सकता, और अब जबकि तुम व्यर्थ जान ही गई हो तो सुंदरी, जान अब नहीं गई हूँ, सदा से जानती रही हूँ, मैं जानती रही हूँ कि जितने साधारण और लोग हैं उतने ही साधारण आप भी हैं, कि जितनी आसानी से वे सब प्रभावित हो सकते हैं उतनी ही आसानी से आप भी प्रभावित हो सकते हैं। आप यहाँ पर किसके लिए, नंद के लिए आ रहा है और कह रही है सुंदरी, ध्यान में रखना। अंतर केवल इतना है कि लोग कभी एक बार प्रभावित होते हैं और आप बार बार प्रभावित हो सकते हैं। ये कथन बहुत अच्छा है कि जितने साधारण और लोग हैं उतने ही साधारण आप भी हैं। आप यहाँ पर नंद है और कथन है सुंदरी का। बहुत अच्छा सवाल बन सकता है। जिस किसी से प्रभावित हो सकते हैं, आशंका मेरे मन में तब भी थी जब मैंने आपको यहाँ से भेजा था, परंतु तब कहीं यह विश्वास भी था कि अपनी उत्तेजना से निढाल पल भर रुकी रहती है कि पहले के प्रभाव से आप इतनी जल्दी मुक्त नहीं हो पाएंगे। नंद कहता है, बस इतना ही जाना है मुझ तुमने, और मैंने समझा था कि तुम वास्तविक अर्थ ही जान गई हो। सुंदरी जैसे झटका <coughs> झटका खाकर उसकी ओर बढ़ती है। सुंदरी, बहुत गहरा है वह वास्तविक अर्थ। नहीं, उतना गहरा नहीं है, मैंने जितना जाना है उससे अधिक नहीं है उसमें जानने को। नंद, हैं हैं हैं, उससे थोड़ा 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 अधिक है, और आज तुम जानने की ही बात कर रही हो तो अच्छा है उतना और जान लो। जैसे निरंतर आघात करता हुआ, मैं इस समय यहाँ क्यों हूँ, कल यहाँ क्यों था, वर्षों से यहाँ क्यों रहा हूँ, किसी प्रभाव के कारण नहीं, अपनी एक आंतरिक आवश्यकता के कारण, और कल और आज के बीच जो बाहर रहा हूँ वह भी किसी प्रभाव के कारण नहीं, अपनी एक और आंतरिक आवश्यकता के कारण। उत्तेजना से अपने हाथों को उलझाए अपने उसके पास से हट जाता है। मैं कब से जानता हूँ कि मैं पूरा यहाँ जीने के लिए नहीं हूँ, यह भी कि पूरा यहाँ से कटकर जीने के लिए भी नहीं हूँ, कहाँ कितना किस बिंदु पर जीने के लिए हूँ, इसका उत्तर मैं आज तक अपने को नहीं दे पाता। फिर उसके पास आकर, मैं जानता हूँ तुम्हें यह सब सुनना सहन नहीं है, इसलिए सहन नहीं है कि तुम समझती हो तुम ही वह केंद्र हो जिसके वृत्त में मैं एक नक्षत्र की तरह, तुम ही वह केंद्र हो जिसके वृत्त में मैं एक नक्षत्र की तरह घूमता हूँ, परंतु मैं अपने को एक ऐसा टूटे हुए नक्षत्र तारे की तरह पाता हूँ जिसका कहीं वृत्त नहीं है, जिसका कहीं कोई धुरी नहीं है। सुंदरी से हटकर उसकी आंखें अब स्थिर भाव से सामने देखने लगती है। मैं चौराहे पर खड़ा नंगा व्यक्ति हूँ। ध्यान में रखना इस कथन को, मैं चौराहे पर खड़ा नंगा व्यक्ति हूँ, कथन है नंद का या फिर कुमार का कह सकते हैं, जिसे सभी दिशाएं लील लेना चाहती है, अपने में समा लेना चाहती है और अपने को ढकने के लिए जिसके पास आचरण नहीं है, आवरण नहीं है। माफ कीजिए यहाँ पर थोड़े से अक्षर स्पष्ट नहीं है, लेकिन मैं बोलूँ वो आप सुनते जाइएगा। और अपने को ढकने के लिए जिसके पास आवरण नहीं है, जिस किसी दिशा की ओर पैर बढ़ाता हूँ, लगता है वह दिशा स्वयं अपने ध्रुव पर डगमगा रही और मैं पीछे हटता जाता हूँ। उनके पास उनके पास था तो मन यहाँ के लिए व्याकुल था, अब तुम्हारे सामने हूँ तो मन कहीं और के लिए व्याकुल है, क्योंकि यहाँ यहाँ यहीं हो, यहाँ हो या वहाँ, सब जगह मैं अपने को एक सा अधूरा अनुभव करता हूँ, क्योंकि तुम हो या वे, कोई भी मेरी वास्तविकता को स्वीकार नहीं कर सकता, कोई भी मेरी वास्तविकता को स्वीकार नहीं कर सकता। मेरी यहाँ पर कौन कह रहा है? नंद कह रहा है साहब। क्योंकि इस रूप में भी, इस रूप में ही या उस रूप में, जब किसी भी रूप में हो, मैं अपने को ही झुटला कर नहीं जी सकता, क्योंकि मैं ये भी हूँ और वह भी, इनमें से कोई एक ही एक नहीं, जैसा कि तुम सब अलग अलग से विश्वास करना चाहते हो कि मैं। सुंदरी, और बस कुछ नहीं है आपके पास कहने को, हो गया सारा तमाशा? नंद, नहीं और कुछ नहीं है, सचमुच और कुछ नहीं है मेरे पास कहने को। सुंदरी, और मैंने सोचा था कि वह थोड़ा अधिक अर्थ जो मुझे बताना चाहते थे वह इससे थोड़ा और अधिक होगा, परंतु जितना यह है उतना सचमुच बहुत थोड़ा है ये तो। नंद, कहाँ क्या कितना थोड़ा, वह कितनी अच्छी तरह तोल सकती हो तुम, ये तुम ही जानती हो क्या है क्या नहीं है। सुंदरी, और कुछ न सही, आपका आपका का अर्थ, आपकी बात का अर्थ अवश्य अवश्य लील सकती हूँ, और ये अर्थ केवल इतना सा ही है कि। नंद, हाँ हाँ हाँ, अर्थ केवल इतना सा ही है, मैं स्वयं कुछ नहीं हूँ, मेरा अंतर्द्वंद कुछ नहीं है, मैं केवल। सुंदरी, आप विश्वास न करना चाहें तो भी वास्तविकता यही है। नंद, मुझे विश्वास है, विश्वास है कि जब तक यहाँ हूँ तब तक इसका केवल इतना सा ही अर्थ रहेगा, क्योंकि यहाँ रहते मैं केवल उतना सा ही हूँ जितना सा कि तुम्हारी दृष्टि मुझे देखना चाहती है, और उतने से आकार का व्यक्ति यदि जीवन में कोई बिंदु खोजना चाहे तो कितनी दूर तक जा सकता है, केवल इतनी सी ही, इतनी सी ही, इतनी सी ही। सुंदरी, अन्यथा इतनी सी भी तो नहीं। नंद, तुम उसकी ओर बाँ हाथ कस लेता है, बाँ हाथ में कस लेता है। सुंदरी झटके से उसका हाथ अपने बाँ से अलग कर देती है। सुंदरी, तुम कितने कितने बिंदु खोजे हैं आज तक तुमने, जाओ एक और बिंदु खोजो, कितने कितने शब्दों में देखा है उन बिंदुओं को, जाओ कुछ और शब्द ढूंढो, परंतु अंत में अंत में वह रह जाता है तुम्हारे वे सब बिंदु। कहाँ रह जाते हैं वे सब बिंदु, कहाँ चले जाते हैं तुम्हारे वे शब्द, वे सब शब्द, फिर भी क्यों वही के वहीं बने रहते हो तुम, वहीं अपने टूटते भाव को संभालने का भरसक प्रयत्न करती है, वहीं वहीं। नंद कुछ पल स्तब्ध सा खड़ा उसे देखता रहता है, फिर आहत भाव से सामने के द्वार से चला जाता है। सुंदरी उसके जाने तक किसी तरह अपने को संभाले रहती है, परंतु उसके जाते ही सिसकती हुई हथेलियों पर औंधी है जो हो जाती है। तो साथियों, ये हुआ अपना नाटक पूर्ण। नाटक पूर्ण हो गया। लहरों के राजहंस 3 अंक थे इसके अंदर और ये तीसरा और आखिरी अंक था। सारे के सारे पार्ट है जो आप शुरू से देखना चाहे तो बिल्कुल क्रमबद्ध रूप से एक साथ देख सकते हैं और अच्छा लगेगा। एक बार और देख लीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लीजिए। पढ़ाई को लेकर आप अगर डिमोटिवेट रहते हैं तो मेरा दूसरा यूट्यूब चैनल है आदि की आवाज़ नाम से। किस नाम से? आदि की आवाज़ नाम से यूट्यूब चैनल है, उस पर जाइए। आज भी एक मैंने वीडियो डाला, मोटिवेशनल वीडियो डालता हूँ पढ़ाई से संबंधित, आपको यकीनन फ़ायदा मिलेगा, कुछ नया सीखने को मिलेगा। फिर मिलता हूँ।